नमस्कार बच्चों, today we are going to discuss class 10th SST social science worksheet number 54। ये आपकी 29th ऑफ दिसंबर 2021 की वर्कशीट रहेगी। In today's worksheet we are going to continue with the third chapter of economics, that is money and credit. Before starting our worksheet सबसे पहले हम इस चैप्टर को ओवरव्यू करेंगे कि इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या वाले हैं। ये जो चैप्टर है ये आपके class 10th Social Science के सेकंड टर्म के सबसे ईजीएस्ट चैप्टर में से एक रहेगा। छोटा सा चैप्टर है, अगर हम एक साथ इस चैप्टर को कवर करने की कोशिश करें तो 55 टू 60 मिनट्स के आसपास टाइम लगेगा। इस पूरे चैप्टर को हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट पार्ट में हम मनी के बारे में पढ़ेंगे। मनी मतलब जैसे आपके पास कॉइन्स हैं, आपके पास करेंसी नोट्स हैं, आपके पास फ़ोन पे है, गूगल पे है, ये मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी है। ओके, लेकिन हमेशा से ऐसा नहीं था। अगर हम एंशिएंट टाइम की बात करें तो उस वक्त, अ, करेंसी नोट्स ऐसा कुछ नहीं था, यानी कि मनी नहीं थी। उस वक्त जो लेन देन किया जाता था वो गुड्स में किया जाता था, यानी कि वस्तुओं के बदले वस्तुओं के अदला बदली की जाती थी, उसे बोलते थे बार्टर सिस्टम। तो पहले पार्ट में हम समझेंगे कि बार्टर सिस्टम क्या होता था, उस वक्त कौन-कौन से इश्यूज आते थे। ओके, और उसके बाद बात करेंगे कि मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी कौन सी है। क्लियर, ये फर्स्ट पार्ट में रहेगा, यानी कि कुछ हमारे very short answer type questions बनेंगे इस फर्स्ट पार्ट में। सेकंड जो पार्ट है उसमें हम बात करेंगे क्रेडिट की। अब ये क्रेडिट क्या होता है? क्रेडिट मतलब लोन। ओके, लोन समझते हो ना, लोन हो गया। अब क्रेडिट कहाँ से लिया जाता है? सबसे इंपॉर्टेंट जो सोर्स होता है क्रेडिट का वो होता है बैंक। हम बैंक की भी बात करेंगे कि बैंक है वो लोन क्यों देता है, उसको क्या प्रॉफिट है, कहाँ से देता है, कैसे देता है, कहाँ से वो पैसे बीच में कमाता है, तो वो सब कुछ हम समझेंगे। And after that we will discuss about the, uh, terms of credit. Terms of credit मतलब अगर हमें लोन लेना बैंक से तो कुछ हमें कंडीशंस को फुलफिल करना होता है, तो वो क्या होती है। And after that we will discuss the most important topic of this chapter, the sources of credit. यानी अगर हमें पैसे की जरूरत है, हमें लोन चाहिए, तो हम लोन कहाँ से ले सकते हैं। There are the two sources of credit, informal and the formal source. Formal source की बात करें तो इसमें आ जाते हैं bank, cooperative societies. Okay, informal sources include your friends, uh, your friends, your relatives, uh, बड़े, uh, हमारे बिजनेसमैन हो गए। ओके, उनको हम इनफॉर्मल सोर्स में लेंगे। अब बात आएगी कि कहाँ से लेना चाहिए, वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। And in the end of this chapter हम लास्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे about the self help groups, ये क्या होते हैं, कैसे फंक्शन करते हैं, तो ये सब कुछ हम यहाँ पर इस चैप्टर में पढ़ेंगे। ओके, तो ये जो चैप्टर है बेसिकली हमारे आसपास का चैप्टर है। इनमें से जितने भी टॉपिक है उनमें से आधी से ज़्यादा जो कंसेप्ट है आपको पता है पहले से। ओके, नहीं पता तो इंटरेस्टिंग लगेगा क्योंकि ये हमारी लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट चैप्टर या टॉपिक रहने वाला है। लेट्स बिगिन। चलिए वर्कशीट की हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जब करेंसी नहीं थी, करेंसी नोट्स, अ, नोट नहीं थे तब, या मनी नहीं थी तब कैसे बिजनेस होता था। ओके, तो यहाँ पे उस वक्त बार्टर सिस्टम होता था। क्या होता था? बार्टर सिस्टम। अब ये बार्टर सिस्टम क्या है? When goods are directly exchanged for goods there is no use of money, it is called barter system. कि जब गुड्स हैं are directly exchange for the goods, यानी कि वस्तुओं की जो अदला बदली की जाती थी उसे बार्टर सिस्टम कहा जाता था। पुराने समय में ऐसे ही किया जाता था। अब भी गाँव में कुछ जगह पे कुछ चीज़ें ऐसे ही होती है। अब एंशिएंट टाइम में क्या होता था, जैसे किसी के पास अगर फार्मर है, उसके पास अगर ग्रेन्स हैं, अनाज हैं, तो क्या करता था, उसके बदले उसी को मार्केट में लेके जाता, उसके बदले दूसरी वस्तुएँ ले लेता था। ऐसे बिजनेस होता था। ओके, ये था बार्टर सिस्टम। हालाँकि बार्टर सिस्टम था वो इतना ईजी नहीं था, उसके लिए सबसे बड़ी कंडीशन थी that was the double coincidence of wants चाहिए था। ओके, अब ये क्या था कि when both parties have to agree to sell and buy each other's commodities, it is known as the double coincidence of wants. कि डबल कोइंसिडेंस वांट्स का मतलब ये था कि दोनों पार्टियों को एक दूसरे की कमोडिटीज को खरीदने और बेचने के लिए तैयार रहना होता था। मान लीजिए जैसे कोई फार्मर है, उसके पास गेहूँ है, क्लियर, वीट है, और उसको चाहिए शूज़। वो मार्केट में जाता था तो ये नहीं कि वो मार्केट में जाएगा और शूज़ वाले से ले लेगा, ऐसा सिंपल नहीं था। उसमें दोनों का एग्री होना जरूरी था, यानी कि उसको शूज़ चाहिए तो वो शूज़ बेचने के लिए तैयार होना चाहिए और बदले में जो वीट है, गेहूँ लेने के लिए तैयार होना चाहिए, तब जा करके वो बिजनेस हो पाता था। यानी कि ऐसे पर्सन को ढूँढने के लिए भी काफ़ी टाइम लगता था जो एक दूसरे की वस्तुओं को, गुड्स को एक्सचेंज कर पाए। तो ये सबसे बड़ी कंडीशन थी, otherwise it was not possible to do the trade. यानी कि इसके बिना तो कोई लेन देन हो ही नहीं सकता था ना, ज़बरदस्ती तो किसी ने किसी से लिया नहीं जा सकता था। तो ये डबल कोइंसिडेंट ऑफ वांट कहलाता था। Okay, when both parties have to agree to sell and buy each other's commodities, it is known as the double coincidence of wants कहा जाता था, यानी कि आवश्यकता का दोहरा संयोग हिंदी में कहें तो। ओके, ये सबसे बड़ी कंडीशन थी बार्टर सिस्टम में, इसके बिना जो थिंग्स थी, गुड्स थे, वो एक्सचेंज नहीं हो सकते थे। अभी की अगर बात करें तो यहाँ पे हमारे पास मनी आ गई है, सारी चीज़ें, सारी समस्याएँ खत्म हो गई है। Money is something that can act as a medium of exchange in transaction. और अब हमारे पास मनी है और ये मीडियम ऑफ एक्सचेंज के तौर पे वर्क करती है। यानी कि कैसे मीडियम ऑफ एक्सचेंज, मतलब हम कोई भी वस्तु है वो हम मार्केट में बेच सकते हैं पैसे के लिए और फिर उसी पैसे से कहीं और से खरीद सकते हैं। तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्या हो गया, मनी हो गई। Okay, through the money we can sell anything and we can buy anything in the market. हम मार्केट में कुछ भी बेच सकते हैं, कुछ भी खरीद सकते हैं, तो इसलिए इसको हम मीडियम ऑफ एक्सचेंज कहेंगे। अब इससे बड़ा फायदा क्या हुआ, it eliminates the need for double coincidence of wants. अब डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स की जरूरत नहीं है। अब अगर हमें मान लीजिए कि उसी फार्मर को शूज चाहिए तो जरूर थोड़ी है शूज मेकर के पास जाएगा, कहेगा कि भाई ले लो मेरा गेहूँ रख लो, ऐसी जरूर नहीं है। कहीं पे जाकर के अपना वीट है, अपना जो भी ग्रेन्स है उसको बेच दे अपनी क्रॉप को, और जहाँ मर्जी चाहे वहाँ से अपने शूज खरीदेगा। ओके, यानी कि इसकी नीड नहीं है। तो सबसे बड़ा फायदा ये हुआ। इसके अलावा और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हम कह सकते हैं हुए हैं इस मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी से या मनी से। जैसे इसको स्टोर करना ईजी है, इसको एक स्थान से one place to another place लेकर के जाना ईजी। पहले क्या होता था, जो ग्रेन्स होते थे अब उसको स्टोर करना ईजी था, बहुत स्पेस चाहिए था।
मान लीजिए किसी को मुंबई में जाकर के कुछ शॉपिंग करनी तो क्या पॉसिबल था, ग्रेन्स को कहाँ लेकर के जाता, ओके, उसको सेफ रखना काफ़ी डिफिकल्ट था, तो कई सारे इश्यूज आते थे। अब इसके साथ ऐसा नहीं है, आपके पास मोबाइल है, इट मीन्स दैट आपके पास सारे पैसे होते हैं, होते हैं ना, एटीएम कार्ड है, प्लास्टिक मनी है, उसके थ्रू आप कुछ भी कर सकते हो, शॉपिंग कर सकते हो, क्लियर। तो ये सब कुछ हमें एडवांटेज मिलते हैं मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी से। Earlier coins of gold, silver and copper were used. अगर हम बात करें बिगनिंग में, हमने जब मनी को यूज़ करना शुरू किया तो उस वक्त हम कॉइन्स को यूज़ करते हैं, जो प्रीशियस मेटल्स थे, गोल्ड, सिल्वर और कॉपर, इन कॉइन्स के थ्रू हम बिजनेस करते थे और ये भी एक तरीके से बेटर सिस्टम था as comparison to the barter system, उससे ये बेटर था। अभी अगर हम बात करें मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी की, तो इसमें ना तो हमें गोल्ड के कॉइन दिखाई देते हैं, ना सिल्वर के, ना कॉपर के। हालांकि सिल्वर या गोल्ड के कॉइन्स की बात करें तो मैरिज वगैरह में ज़रूर एक दूसरे को एज ए गिफ्ट दिए जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि हम पास में इजी डे में जाएंगे और उससे कुछ शॉपिंग वगैरह करेंगे, तो ऐसा नहीं करते। मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी की अगर बात करें तो इसमें पेपर नोट्स आ जाते हैं, आपके पास होंगे, आपके पर्स में होंगे पेपर नोट्स आ गए सारे। इसमें कॉइन्स आ गए, फाइव रुपीज़ के कॉइन्स हैं या फिर टेन रुपीज़ के कॉइन है, वो कॉइन हो गए। ओके, चेक हो गया, चेक के थ्रू भी हम पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपका बैंक में अकाउंट है, आप रिक्वेस्ट कर सकते हो बैंक से कि एक चेक बुक इश्यू की जाए और फिर आप जिसको पेमेंट करना चाहो उसके नाम से वो चेक इश्यू कर सकते हो। ओके, वो डिपॉजिट करवाएगा और उसके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो ये भी एक एडवांस सिस्टम है, यानी कि हम बिना मनी के, ओके, बिना कैश के भी हम पेमेंट कर पाते हैं। तो ये भी मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी में आएगा। इसके साथ साथ डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड है, ये भी इसके थ्रू भी हम पेमेंट कर सकते हैं, नहीं करते हैं, बहुत ज़्यादा इस इनका यूज़ करते हैं, एटीएम कार्ड में यूज़ करते हैं, जिनको हम प्लास्टिक मनी कह सकते हैं। ओके, यूपीआईज हो गया, okay, net banking, mobile banking हो गया, इनके थ्रू पेमेंट करते हैं, फ़ोन पे, गूगल पे। अगर आप तो हम मोहल्ले में भी जाते हैं, अगर सब्जी वाले से भी हमें दस रुपये का धनिया भी लेना है तो भी हम इसी से पेमेंट करते हैं। आजकल तो उनके पास भी क्यूआर कोड होता है। इसके साथ साथ वर्चुअल मनी भी आ चुकी है, तो वो भी मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी में हम काउंट कर सकते हैं। तो ये हो गए मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी जिनको हम अभी डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट जिसमें हमने मनी के बारे में कुछ कंसेप्ट क्लियर किए। अब इसी पर बेस्ड कुछ इजी क्वेश्चंस दिए गए जिनको हमें सॉल्व करना है। लेट्स बिगिन. चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन दिया गया, what do you understand by barter system. आप बार्टर सिस्टम से क्या समझते हो? ओके, ये हमें बताना है। The exchange of goods for goods is called barter system, यानी वस्तुओं के बदले जो वस्तु हम लेते हैं तो उसको हम बार्टर सिस्टम कहते हैं। लेते नहीं, लेते थे। ओके, अब भी अगर लेंगे तो भी वो बार्टर सिस्टम ही कहलाएगा। ओके, यानी कि वस्तुओं की जो अदला बदली है वो बार्टर सिस्टम है। Now let's move to the next question, second one. Second question है, what do you understand by double coincidence of wants. Double coincidence of wants से आप क्या समझते हो? ओके, When both the parties are ready to buy and sell each other's goods, it is called double coincident of wants. कि जब दोनों पार्टी एक दूसरे के सामान को खरीदने बेचने के लिए तैयार हो जाए तो उसे डबल कोइंसिडेंट ऑफ वांट्स कहेंगे। And this was an essential condition of the barter system. इसके बिना हो ही नहीं सकता था। ओके, अभी नहीं हो सकता बार्टर सिस्टम, अब दोनों को ही एग्री करना होगा। Now let's move to the next one, third question. Third question है of which form of currency is gold coin. जो गोल्ड कॉइन है वो करेंसी का कौन सा फॉर्म है ये हमें बताना है। Gold coins are an example of an ancient form of currency. ये एंशिएंट फॉर्म ऑफ करेंसी में आते हैं गोल्ड कॉइन्स। ओके, क्योंकि अभी तो यूज नहीं करते ना। Now let's move to the next one, fourth question है of which form of currency is cheque. Cheque है वो कौन सी फॉर्म ऑफ करेंसी है, तो cheque is an example of modern form of currency का एग्जाम्पल है ये। Now let's move to the fifth and the last question of this worksheet. How does modern forms of currency make our lives, our lives easy? Elaborate. हमें बताना है कि मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी है उन्होंने हमारी लाइफ को ईजी कर दिया, कैसे ईजी कर दिया, एडवांटेज हमें बताने। Advantage of modern form of currencies are following. First one है there is no longer a need for double coincident of wants. अब डबल कोइंसिडेंट ऑफ वांट्स की नीड नहीं है, कोई एग्री करे ना करे, हम तो, अ, मीडियम ऑफ एक्सचेंज बन गए ना करेंसी, उसके थ्रू हम बेचेंगे और उसके बाद जहां मर्जी से शॉपिंग करें, खरीदारी करें। Okay, so there is no longer a need for double coincidence of wants. Second, now doing business is easier than ever. अगर हम पहले बार्टर सिस्टम की बात करें तो उसके कंपैरिजन में बिजनेस करना काफ़ी ईजी है। ओके, ऑनलाइन पेमेंट कर देते हैं अब तो, clear. Modern currency is easy to store. Modern जो करेंसी है उसको स्टोर करना ईजी है। अब तो स्टोर करने के हाँ आपका जो मोबाइल फ़ोन है वही आपका बैंक है। Clear. It is easy to carry modern form of currency from one place to another place. एक जगह से दूसरी जगह लेकर के जाना आसान है। पहले, अ, जो एनिमल्स होते थे उनसे एक तरीके से ट्रेड किया जाता था, बार्टर सिस्टम होता था। तो क्या एनिमल्स को मुंबई ले जा सकते थे? नहीं ले जा सकते। हालांकि अपना बैंक जा सकता है, अपना मोबाइल जा सकता है, एटीएम कार्ड जा सकता है। Modern currency is easy to transfer. Modern जो करेंसी है उसको ट्रांसफ़र करना भी ईजी है, एक क्लिक के ऊपर ट्रांसफ़र हो जाता है। ओके, तो ये कुछ एडवांटेज हैं और ये थी हमारी आज की वर्कशीट जो काफ़ी ईजी थी। आई होप सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.